जय माता दी, जय माँ कामाख्या, माँ भगवती जगत जननी कामाख्या देवी आपको सद्बुद्धि प्रदान करे, क्योंकि आज के जमाने में सद्बुद्धि की आवश्यकता ज्यादा है। महामृत्युंजय मंत्र, कोई भी व्यक्ति बीमार पड़ गया तो तुरंत मनुष्य महामृत्युंजय के जप बिठा देता है। और महामृत्युंजय का मंत्र में क्या होता है? <clears throat> ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमी बंधनान मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्। ये मंत्र ब्राह्मण के माध्यम से कोई पच्चीस हजार, कोई ग्यारह हजार, कोई पचास हजार, कोई सवा लाख जप करवाता है। महामृत्युंजय मंत्र का अर्थ जो लोग बाग कहते हैं, वो कहते हैं कि यह मृत्यु को, मृत्यु पर भी विजय दिलाने वाला है, जबकि ऐसा नहीं है। यह मंत्र बहुत शक्तिशाली है। बहुत से मनुष्य इस मंत्र का अर्थ ही नहीं जानते, और जो व्यक्ति इसकी गहराई में नहीं जाता है वह कर्मकांडी ब्राह्मण इसी मंत्र से ये कहता है कि असाध्य रोग ठीक हो जाएगा, अकाल मृत्यु का भय खत्म हो जाएगा, जबकि ऐसा नहीं होता है। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमी बंधनान मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्। इस मंत्र से अकाल मृत्यु का भय समाप्त नहीं होता है, असाध्य रोग से मुक्ति नहीं होती है। यदि आपको ये दोनों चीज करना है तो आपको ओम मृत्युंजय महादेव त्राहि माम शरणागतम जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़ितम कर्म बंधन, आपको इस मंत्र का जप करवाना चाहिए, न कि महामृत्युंजय मंत्र का, क्योंकि दोनों मंत्रों के अर्थ में जमीन आसमान का अंतर है। आप भी स्वयं पढ़े लिखे हो, समझदार हो, अर्थ समझने का प्रयास करिए। महामृत्युंजय मंत्र का अर्थ अब हम आपको विश्लेषण करके बताते हैं, जिससे रोगों का नाश नहीं होता है।
मृत्यु पर विजय प्राप्त नहीं होती है। उसके लिए हमने आपको बताया है कि यदि किसी व्यक्ति को लाइलाज बीमारी लग जाए, यदि उसकी कोई पीड़ा पीड़ा, कष्ट, दुख कम करवाना हो तो ओम मृत्युंजय महादेव त्राहि माम शरणागतम, जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़ितम कर्म बंधन। इस मंत्र का जप करवाना चाहिए। जो ओरिजिनल महामृत्युंजय मंत्र ब्राह्मण लोग जो जप करते हैं, उसका अर्थ है त्र्यंबकम, त्रीन नेत्रों वाले कर्म कारक यजामहे यानी हम पूजते हैं, सम्मान करते हैं, हमारा उद्देश्य है। सुगंधिम का मतलब होता है मीठी महक वाले, पुष्टि एक फलने वाला, जीवन की परिपूर्णता वाला हो गया। वर्धनम यानी जो पोषण करता है, शक्ति देता है। उर्वारुक यानी ककड़ी, उर्वारुक बंधनाद, बंधना का मतलब वास्तव में समाप्ति से अधिक लंबी है। मृत्यु यानी मृत्यु से मुक्षियम यानी हमें स्वतंत्र करे, मुक्ति दे। मात्र न अमृतात यानी अमरता, मोक्ष। तो महामृत्युंजय मंत्र का सरल अनुवाद ये होता है कि हम भगवान शिव की पूजा करते हैं, जिनके तीन नेत्र हैं, जो हर श्वास में जीवन शक्ति का संचार करते हैं और पूरे जगत का पालन पोषण करते हैं। यह इस महामृत्युंजय मंत्र का अर्थ है। इसमें कहां पर रोग मुक्ति के बारे में आपने शिव जी से प्रार्थना की? नहीं की। इसमें आपने कहां पर मृत्युंजय, मृत्यु से विजय प्राप्त करने की प्रार्थना की? नहीं की। क्योंकि आपने महामृत्युंजय मंत्र पढ़ा, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमी बंधनार मृत्योर्मुक्षीमामृतात्। तो इस मंत्र का अर्थ जो आया आपके सामने कि हम भगवान शिव की पूजा करते हैं, जिसके तीन नेत्र हैं, जो हर श्वास में जीवन शक्ति का संचार करते हैं और पूरे जगत का पालन पोषण करते हैं, ये इस मंत्र का अर्थ है। तो इस महामृत्युंजय मंत्र से आपके रोगों का नाश नहीं होगा। ये कर्मकांडी ब्राह्मण लोग जब भी कोई बीमारी आ जाती है, किसी को रोग लग जाता है, कोई परेशानी आ जाती है, तो कहते हैं कि उससे मुक्ति करना हो तो महामृत्युंजय के मंत्र का जप करवा लो। अरे करवा तो ले, पर पहले उनसे जिनसे आप ये महामृत्युंजय के मंत्र का जप करवाएंगे, पहले उनसे इस मंत्र का अर्थ तो समझ लें। कोई न कोई ब्राह्मण तो आपको ऐसा मिलेगा जो इसका अर्थ बताएगा, और जब इसका अर्थ समझ ले तब उनसे आप प्रति प्रश्न करें कि इस मंत्र के अर्थ में तो कहीं पर भी अकाल मृत्यु भय से रक्षा के लिए तो बोला ही नहीं गया, हमने भगवान शिव से प्रार्थना ही नहीं की।
और नई बाधा मुक्ति के बारे में प्रार्थना की है। इसीलिए कई बार महामृत्युंजय के मंत्र, जो ओरिजिनल मंत्र जिसको हम बोलते हैं, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमी बंधनान मृत्योर्मुक्षीमामृतात्, इस मंत्र के जप से कोई फायदा नहीं होता है और मनुष्य की मृत्यु हो जाती है। न कोई बीमारी ठीक होती है, न कोई उनका जीवन सरल होता है। आपको यदि जप ही करवाना है महामृत्युंजय का, तो इस मंत्र का जप करवाइएगा। ओम मृत्युंजय महादेव त्राहि मां शरणागतम जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़ितम कर्म बंधन। ओम मृत्युंजय महादेव त्राहि मां शरणागतम जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़ितम कर्म बंधन। तो इस मंत्र से, ये मंत्र का यदि आप जप करेंगे तो निश्चित तौर से आपको फायदा अवश्य होगा। मृत्युंजय महादेव त्राहि मां शरणागतम जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़ितम कर्म बंधन। इस मंत्र का अर्थ होता है कि हे मृत्युंजय, यानी मौत को जीतने वाले महादेव, मैं आपकी शरण में आया हूं। मैं जन्म मृत्यु वृद्धत्व व्याधियों से पीड़ित और कर्म बंधन में जकड़ा हुआ हूं। मुझे मुक्त करो और सभी संकटों से मेरी रक्षा करो। वास्तव में सच्चा इस मंत्र का यदि सवा लाख जप किया जाए तो आपको जन्म मृत्यु वृद्धावस्था व्याधियां बीमारी और कर्म बंधन से आपको मुक्ति मिल सकती है। इसका वास्तविक अर्थ यह है, यानी कि महामृत्युंजय का मंत्र का जब भी आप जाप करवाएं तो आपको इस मंत्र का जाप करवाना है, न कि दूसरे मंत्र का। अब इस मंत्र का मतलब हो गया मृत्युंजय महादेव त्राहि मां शरणागतम जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़ितम कर्म बंधनः। इस मंत्र का सवा लाख जप जप करवा लीजिए, निश्चित तौर से बीमारी में फायदा अवश्य होगा, व्याधियों में फायदा अवश्य होगा और आपके यदि कर्म बंधन की वजह से आपके कहीं पर कार्य रुके हुए हैं तो वह भी प्रारंभ हो सकते हैं और जो जकड़न है जिंदगी की उससे भी आपको मुक्ति मिल सकती है। संकट से रक्षा भी करने का यह मंत्र काम करता है। तो उस मंत्र के अर्थ को पहले समझा जाए, न कि जो एक तरीके से चली आ रही है परंपरा, उस परंपरा में आप थोड़ा सा समझने का प्रयास करिए। तो सभी कर्मकांडी ब्राह्मणों से मेरा विनम्र निवेदन है जो मेरी आवाज सुन रहे होंगे या फिर जो महामृत्युंजय के मंत्र का जप कराते रहते हैं, उन सभी धर्म प्रेमी बंधुओं से भी निवेदन है कि आपको अपने मंत्र को परिवर्तन करवाना होगा।
यानी अनुष्ठान जो आपको कराना है महामृत्युंजय मंत्र का, वो त्र्यंबकम वाले मंत्र से न कराते हुए आपको दूसरे मंत्र से जप कराना है, जो मृत्युंजय महादेव त्राहि माम शरणागतम, जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़ितम कर्म बंधने, ये मंत्र है। इस मंत्र के सवा लाख जप करा करके दशांश हवन करें और जब तक सवा लाख जप नहीं होते हैं, रोजाना शिव जी का रुद्र अभिषेक अवश्य करें। जय माता दी, जय माँ कामाख्या, ओम नमः शिवाय। रीम रीम ओम नमः शिवाय रीम ओम। जटाट विगल जजल प्रवाह पावितस्थले गले वलंब लंबितं भुजंग तुंग मालिकं डमड्डमड्डमड्डमन्नाडवड्डमर्वयं चकार चंड तांडवं तनोतु न शिव शिवम्। जटाकटाह सभ्रमं निलिम्ब निर्झरी विलोलवीचि वल्लरी विराजमान मूर्धनि धगद्धगद्धगज्जलल्ललाट पट्ट पावके किशोर चंद्रशेखरे रति प्रतिक्षणं मम। धराधरेन्द्र नंदिनी विलास बंधु बंधुरा स्फुरद्दिगंत संतति प्रमोदमान मानसे कृपा कटाक्ष धोरणी निरुद्ध दुर्धरापदी कृचि दिगंबरे मनो विनोद मेतु वस्तुनि। जटाभुजंग पिंगल स्फुरत्फणा मणि प्रभा कदम्ब कुंकुम द्रव फलिफदिवधूमुखे मदान्ध सिन्दूर स्फुरत्त गुत्तरीय मेदुरे मनो विनोद अद्भुतं विवर्तु भूतभर्तरि। सहस्रलोचन प्रभस्य शेषलेखशेखरं प्रसून धूलिधोरणि विदूसराङ्गिपीठभू भुजङ्गराजमालया निबद्ध जात जूटक श्रिये चिराय जायतं चकोरबन्धुशेखरम् ललाटचद्वलद्दलधनञ्जयस्फुलिङ्गवानिमीतपञ्चसायकं नमन्निलिम्बनायकं सुदामयूखलेखया विराजमानशेखरं महाकपालि सम्पदे शिरोजटालमस्तु न। जय माता दी।